स्वागत है आपका all India Anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट।
गलत सरकार देखो ना कैसी कैसी राजनीति करती है। नहीं भैया, नहीं गुंडा जी को बुलाओ, जिसको बुलाओ, दरिया हमने लाई है भाई, क्या है हम भुगतान कर रहे हैं, बताइए।
ये केवल साजिश है, यहाँ से महिलाओं को धरना उठाने की और अन्य जो धरना दे रहे हैं हमारे उत्तराखंड संवैधानिक अधिकार मंच और सामने गैरसैंण वालों को भी, जितने भी यहाँ पे धरना दे रहे हैं उनको परेशान करने की एक साजिश है।
साजिश है उठाने के लिए। पुलिस आ रही है दो दरियों के लिए।
और सरकार वैसे भी इस ग्राउंड को खाली कराना चाह रही है, इस धरना स्थल को यहाँ से शिफ्ट करना चाह रही है।
बिल्कुल, अरे चोरी लगा रही बताओ।
अरे प्रदेश के मुखिया जी, शर्म करो, शर्म करो, शर्म करो। अब कितना अत्याचार करोगे इन महिलाओं पे, इन गरीब लोगों पर जो धरना दे रहे हैं, उनकी आवाज को कुचलने वालों।
अरे पुलिस भेजी दो दरियों के लिए। अरे कल भी आए थे, कल भी टेंट वाला आता है जब
पुलिस भेजने का मतलब क्या है? यहाँ पे एक पुलिस वाले आ रहे हैं, पुलिस वालों का आने का मतलब ही क्या है? पुलिस वाले कह रहे हैं दरी लाओ।
एक दरी के लिए।
अरे पुलिस वालों को क्या मतलब बनता दरी?
दरी से क्या मतलब है?
तभी तो कल भी आ रखे थे।
क्या कोई कंप्लेंट लिखाएगा, कोई मुकदमा लिखाया गया किसी?
वो टेंट वाला आए, हम भी, हम भी टेंट वाले हैं, हम टेंट के जरिए लाए, वो भी लाए, बताओ।
हाँ हाँ ले रही तो ले रही।
चोरी
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा, उत्तराखंड से चल रहा हमारा धरना, जहां पर रेखा नेगी प्रदेश अध्यक्ष बहन है, उनकी अगुवाई में ये चल रहा है। ये काफी लंबे अरसे से चल रहा है, लेकिन मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जो हैं वो इनकी ओर ध्यान ही नहीं दे रहे हैं और उल्टे यहां पर पुलिस प्रशासन को भेज करके दरी वगैरह का एक बहाना बना करके दरी मंगवाने की कोशिश हो रही है, जबकि दरी वगैरह जिस टेंट वाले की है उसको आकर के लेनी चाहिए कि यहाँ पे पुलिस का क्या काम है। तो पुलिस वालों को इस तरह से भेज करके परेशान किया जा रहा है बहनों को, और वहां पर उनको जो है धरने से उठाने की एक कोशिश है, साजिश है, यूं कह सकते हैं कि धरना तोड़ने की। तो इस चीज को लेकर के मैं चाहता हूं आप सभी भाई बहन बहनों का सहयोग करें उत्तराखंड में, क्योंकि एक महीना लगभग होने को आ रहा है, वहां पर धरना चल रहा है और कोई उम्मीद नहीं जगती, क्योंकि वहां पर मुख्यमंत्री जी तो जैसे कान में रुई डाल करके बैठे, उनकी कान में आवाज ही नहीं जा रही है। तो यहां पर कहना चाहूंगा, और उल्टे जो है पुलिस प्रशासन आता है, कहता है दरी लाइए, ये सब कुछ लेने आए हैं, जबकि दरी टेंट वालों की है, यहां पर पुलिस वाले क्यों लेने आए? क्या इनका काम दरी लेने का है यहां से वहां? तो इन सब चीजों के बारे में खुद सोचिए जरा, क्या हो रहा है वहां पर, क्या चल रहा है। फिलहाल के लिए यही कहना चाहूंगा, जैसे झारखंड में भाजपा सरकार सत्ता से बाहर हो गई है, क्योंकि उन्होंने भी आंगनबाड़ी बहनों की समस्याओं को बिल्कुल नहीं सुना, अनदेखा किया। शायद उत्तराखंड में भी यही कुछ होने वाला है, क्योंकि यहां पर भी बहुत लंबे अरसे से धरना चल रहा है और सरकार इस पर ध्यान। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने all India Anganwadi news channel के शाम की सच्ची खबरों में। यहां पर सबसे पहले बता दूं, जो पहली खबर आ रही है आप लोगों के पास, उम्मीद करता हूं वीडियो भी हमारा पसंद आएगा और आप सभी लोग सच्ची खबरों को अधिक से अधिक शेयर भी करेंगे। तो रायबरेली जिले में अवकाश जो है वो घोषित किया गया। अभी 28 तारीख का जो कार्यालय जिलाधिकारी की तरफ से निकला हुआ 28 तारीख का लेटर है, जिसमें बताया जा रहा है कि जो ठंड के कारण जो है यहां पर आंगनबाड़ी केंद्रों पर अवकाश के बारे में उनका कहना है कि 30/12/2019, यानी कि आज 29 तारीख हो चुकी है, कल से कल भी अवकाश रहेगा और 4 तारीख तक रहेगा। 4 जनवरी लिखी हुई है, ये 2019 उन्होंने गलती बस लिख दिया है, इनको यहां पर 2020 लिखना चाहिए था। जैसा कि आप देख सकते हैं 4/1/2019 उन्होंने डाल दिया, जबकि 4/1/2020 बीस होना चाहिए था। तो जैसा कि ऐसे हो सकता है आने वाले समय में बहुत से लोगों से गलतियां होती रहेंगी, तो जो भी तारीख लिखे यानी कि जनवरी में, तो उन चीजों को ध्यान में लेकर के लिखे। और एक बात कहना चाहूंगा आप लोगों को समझाने के लिए कि सिर्फ जो बहुत से लोग हम क्या करते थे, कोई भी तारीख जैसे मान लीजिए लिखनी है तो हम क्या करते थे, लास्ट का जो ईयर होता है उसको, जैसे 2019 था तो हम लोग 19 सिर्फ लिख देते थे, काम खत्म हो जाता था। जबकि ऐसा नहीं करना है। 2020 में मान लीजिए आपने 20 लिख दिया, उसके बाद में कोई इसे बदल सकता है, कोई 18 कर सकता है, कोई 19 कर सकता है, और कोई जो चाहेगा वो तारीख बदल करके आपके साथ जो है सरकारी दस्तावेज होंगे, जहां आप ऐसी गलतियां करके आएंगे तो वहां पर आपके साथ फ्रॉड भी हो सकता है। तो ऐसी चीजों से आप बच करके रहिए। वहीं पर कहना चाहूंगा, यहां पर जो लेटर है जिसमें चार एक दो हजार उन्नीस तारीख पर ये आपका चार एक दो हजार बीस है और उनका यही कहना है। यहां पर जो शर्तें लगा करके रायबरेली में रखी गई हैं वो शर्तें आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। जैसा कि आप सबको पता है कि आंगनबाड़ी बहनों की छुट्टियां नहीं होती हैं, लेकिन बच्चों की छुट्टियां होती हैं। वो भी बच्चे केंद्र पर आते हैं, सब कुछ खाते पीते हैं, पोषाहार मिलता है, फोटो वगैरह आंगनबाड़ी खींच करके डालती है, उसके बाद में उनको भेज दिया जाता है। तो दोस्तों अब चलते हैं अगली खबर की ओर और बात करते हैं। अगली जो खबर हमारे पास है, जैसा कि आप देख सकते हैं सुनंदा तिवारी बहन का आया हुआ वो मैसेज आपको मैं दिखाना चाहूंगा। जल्दी जल्दी मैं बताऊंगा उनका क्या कहना है। लिखा है, गुड आइडिया, सही सोच, सही खबर, सही है नजर, सही करो सब पहल। आने वाले नए वर्ष पर हम सभी बहनों का सपना मुरादे पूरी हो। बहनों देखो, जिस बहस का मुझे था इंतजार वह दिन तो नहीं आया, पर तर्क के लिए समाचार पत्र व ऑल इंडिया न्यूज चैनल के माध्यम से हमें हमारी मंशा के अनुरूप हमारी बात कहने साथ देने के लिए हमारे जुझारू भ्राता सुधांशु जी स्पष्ट किया। वह हमें खुशी सबसे ज्यादा इस बात में है कि हमारे मुख्यमंत्री जी के जी ने, यानी कि उनका कहना कि बाल विकास विभाग के फर्जीवाड़े करने वाले सक्षम अधिकारी, बाल विकास प्रमुख सचिव व निदेशक बाल विकास की संपूर्ण बजट की चोरी का खुलासा कर बतौर एहसास किया कि नहीं जवान से जो है व्यक्त किया। सौ परसेंट सही है। इधर से दो तीन सालों में डिमांड के, के जो है बंद घोटाले चोरी पर प्रकाश डालने के लिए हमेशा हमारे महिला आंगनबाड़ी संघ ने जो है बतौर धरना प्रदर्शन व आंदोलन के माध्यम से विभाग की गतिविधियों को उठाने की आवाज जो है वो उठाई है। किसी न किसी बहाने से हमें आपस में बांटकर हमारे मूल उद्देश्यों को भटकाने का प्रयास किया है, जबकि सरकार से ज्यादा ही परेशानी हमें इन जो है मठाधीश घाघ जिम्मेदार अधिकारियों से है। यही कारण है कि परियोजनाओं को धनराशि उच्च अधिकारियों द्वारा हस्तांतरित ही नहीं की जाती, समूचे सूबे के जिला कार्यक्रम अधिकारियों को बुला करके यहां पर यानी कि जो भी उनका कहना है, यहां पर साफ तौर पर उन्होंने बताया है कि एक तो आल इंडिया का जो थोड़ा साथ है हमारी बहनों को मिलता है, जिससे उम्मीद जगती है सच्चाई को उठाने में, तो एक तो उसके बारे में उनका कहना है। साथ ही जो आप देख रहे हैं निदेशालय में बैठे अधिकारियों की घोर लापरवाही जो बरती जा रही है, मुख्यमंत्री की मंशा आप देखते हैं कि वो पंद्रह सौ बढ़ाते हैं, उसके बावजूद भी बहनों के खातों में एक साल से नहीं भेजा गया। यहां तक कि वादा किया गया कि सम्मानजनक मानदेय का लगभग दस हजार नौ हजार के करीब, वो कुछ भी नहीं मिला। तो एक धोखा जैसा हम लोग प्रतीत करते हैं अपने पूरे उत्तर प्रदेश में भाजपा सरकार यानी कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा। तो उसका सभी का आकलन बहन ने अपने इस पोस्ट में किया है। अब हम आपसे कहना चाहेंगे कि आगे चलते हैं, यहां पर अगली जो हमारे पास खबर है उसकी तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं डीएम ने बैठक में बीएलओ को निर्देश दिए हैं, तो ये बांदा जिला है, वहां पर निर्देश दिए गए और बीएलओ जो भी बहनें हैं वहां पर उनके काम की सराहना की गई है। दरअसल उनका कहना है कि जिलाधिकारी ने कहा है कि नब्बे प्लस अभियान की तरीके से कार्य करें, ये उनका कहना। पुरस्कार मिलने का श्रेय सभी बीएलओ की जो मेहनत है उनको दिया वो यानी कि दे रहे हैं। तो यहाँ पर समझ सकते हैं कि बीएलओ का कार्य ज्यादातर आंगनबाड़ी कर रही है और जो भी बांदा से होंगी, जो भी बहनें अच्छा काम कर रही हैं तो उनकी वहां पर वो सराहना करते हैं। आगे कहना चाहूंगा, देख सकते हैं आशा बहन को लेकर के एक मुद्दा बहुत ही जोर शोर पर है, ये उझानी वगैरह पड़ता है, वहीं से ये खबर है। कहना चाहूंगा एमओआईसी वगैरह आशाओं के बयान वगैरह दोनों लोगों के दर्ज किए गए हैं। तो यहां पर मामला कुछ अलग सा था जिसके बारे में मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा। लिखा है कि सीएचसी में आशा संगिनी के भुगतान को लेकर एमओआईसी से हुआ विवाद तूल पकड़ गया। यहां पर दरअसल मामला अब बताता हूं क्या था कि जो बहन है आशा बहन, तो उनके मानदेय वगैरह को लेकर के जो उनका भुगतान है वो समय पर नहीं होता, उसमें जो है मांग वगैरह की जाती है, यानी कि अगर बात उठाई जाए तो शोषण, जो मेन तरीके से जो मैं कहता रहता हूं बहनों को परेशान किया जाता है, हर चीज में बंदर बांट, उनका मानदेय तक है उसमें भी जो है अगर उनका हिम जो बस चले अधिकारियों का तो वो भी बंटवा लें। तो कुछ ऐसा ही मामला वहां पर भी था। इसी चीज को लेकर के हमारी वहां पर बहनें जो है आशा संगनी, तो जांच के दौरान धरने पर भी वो बैठी रही थी, तो इसके बारे में नारेबाजी वगैरह वहां पर की गई और बयान दोनों लोगों के दर्ज किए गए। अब जांच वगैरह उस चीज को लेकर के आगे होगी, आगे क्या होता है वो आप लोगों के सामने जो भी खबर आएगी आप तक भेजी जाएगी। मामला फिलहाल इतना ही था कि जो है उनका मानदेय को लेकर के काफी परेशानियां थी और उसी के संबंध में बहन ने आवाज उठाई थी और अब जांच वगैरह होनी जा रही है। तो आगे आपसे कहना चाहूंगा, एटा वगैरह से खबर थी कि नहीं कटेगी बीएलओ ड्यूटी, दिया जा रहा है जवाब। तो इस चीज को लेकर के न्यायालय की शरण वगैरह पड़ा हुआ है। हाई कोर्ट के आदेश पर प्रशासन ने तैयार कराया है जवाब। जिला प्रशासन शिक्षा विभाग के नोटिस पर न्यायालय ने शरण वगैरह ली है। तो इसके बारे में कहना चाहूंगा, बहुत से जनपदों में आंगनबाड़ी बहनों की जो बीएलओ ड्यूटी अभी भी जो है लगी हुई है, वहां के जिलाधिकारी कहें या यूं कहें कि वहां का जो विभाग है बाल विकास वो ध्यान नहीं दे रहा है, या यूं कहें कि भ्रष्टाचारी बहनों के ऊपर ही मढ़ दी गई है पूरी की पूरी, यानी कि जबरदस्ती काम लेने की। तो एक बात कहना चाहूंगा, बहुत से ऐसे जनपद हैं जहां पर आंगनबाड़ी बहनों की बीएलओ ड्यूटी हटाई जा रही है गैर विभागों से, यानी कि बीएलओ की ड्यूटी हट करके अब वो सिर्फ अपनी बहनें अपने विभाग का काम करेंगी। तो ये वहां की बहनों के लिए थोड़ी खुशखबरी है। बाकी मैं यही कहना चाहूंगा कि आप लोग तैयार रहें, विरोध करें, तब जाकर के आपसे ये जो कामों का बोझ है वो हट पाएगा और आप जो है हल्की हो पाएंगी। आगे देख सकते हैं मतदाता सूची विशेष पुनरीक्षण की तिथि वगैरह के बारे में बता दूं, सबसे मेन खबर यही है कि जो अभी इसके बारे में जो अयोध्या में निर्देश जारी हुए उसके संबंध में बताना चाहूंगा। 29 दिसंबर जो आज था और 5 और 12 जनवरी जो अभी आएगा उस दिन जो है विशेष अभियान दिवस वगैरह निर्धारित किए गए थे। तो आज के दिन ये एक विशेष अभियान था जिसके बारे में मैं चर्चा करके बता दूं आपको। यह जानकारी जो है उप जिला निर्वाचन अधिकारी सीआरओ पीडी गुप्ता ने दी है और इन्होंने बताया है कि इस दौरान 29 दिसंबर 2019 और 5 जनवरी 2020 तथा 12 जनवरी 2020 को विशेष अभियान दिवस निर्धारित किया गया है। विशेष अभियान दिवस को समस्त जो है पदाभिहित स्थलों पर पदाभिहित जो है अधिकारी एवं बूथ लेवल अधिकारी, जैसे कि बीएलओ जिनको बोला जाता है वो बूथ लेवल अधिकारी होते हैं, उनको जो है पूर्वाह्न 10 बजे से शाम 4 बजे तक समस्त फार्मों एवं निर्वाचक नामावलियों के साथ उपस्थित रहना होगा, इसके भी निर्देश हैं। तो 5 तारीख को मैं कहना चाहूंगा और आपका 12 तारीख को जो जनवरी में आने वाली है उस दिन जो भी बहनें बीएलओ की ड्यूटी में यानी कि लगी हुई हैं, बीएलओ बनी है, तो उन लोगों को इस दिन तो खास तौर पर अपने केंद्र पर जो है रहना पड़ेगा इन सभी चीजों को लेकर के। आगे लिखा हुआ है जैसा कि आप देख सकते हैं कि अभियान दिवस को जो है, इस विशेष अभियान दिवस को समस्त जो है पदाभिहित स्थलों पर पदाहित अधिकारी, इसके बारे में मैंने बता दिया। अब आगे लिखा कि पदाभिहित अधिकारी एवं बूथ लेवल अधिकारियों के कार्यों का जो है पर्यवेक्षण जो है सभी निर्वाचक रजिस्ट्रीकरण। अब बात आती है यहाँ पर कौन कौन चेक करने आ सकता है, तो रजिस्ट्रीकरण वगैरह अधिकारियों और लिखा है सहायक निर्वाचक रजिस्ट्रीकरण अधिकारी और नायब तहसीलदार व विकास खंड अधिकारी, खंड शिक्षा अधिकारी, सुपरवाइजरों व अन्य अधिकारियों की ओर से किया जाएगा। तो निरीक्षण वगैरह का भी इस चीज को लेकर के काम चलेगा, तो इसके लिए भी तैयार रहना, आगे ये टीम आ सकती है। तो 5 और 12 जो जनवरी में आने वाली तारीखें हैं बीएलओ की बहनों को लेकर के खासतौर पर उनके लिए इन चीजों को ध्यान देना चाहिए।